एक बार फिर से प्रभु यीशु मसीह के नाम में आप सबको जय मसीह की। होप चैनल टीवी के द्वारा हम मैं सबका स्वागत करता हूँ। प्रभु यीशु मसीह आपको ब्लेस करें। आइए हम परमेश्वर के संदेश को सुने इससे पहले आइए हम प्रार्थना करें, अपनी आँखों को बंद करें, प्रार्थना करें। सर्वशक्तिमान परमेश्वर, मैं प्रार्थना करता हूँ प्रभु जी, आज का संदेश जब हम सुनने के लिए जा रहे हैं प्रभु जी, और जितने लोग तेरे इस चैनल के द्वारा प्रभु जी तेरे संदेश को सुनते हैं परमेश्वर, हाँ प्रभु, इन वचनों के द्वारा हमारे जीवनों से आप बात करने पाए प्रभु जी। सुनने वाले को बड़ी आशीष दें प्रभु जी, उन्हें ब्लेस करें। हम नहीं जानते प्रभु किस इच्छा से वो आए हैं प्रभु जी, उनकी सारी मनोकामनाएँ प्रभु तेरे वचनों से पूरी होने पाए। इस वचन को तेरे हाथ में सौंपते हुए प्रार्थना प्रभु यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। आइए हम लोग परमेश्वर के वचन से सीखेंगे और आज का मेरा सब्जेक्ट है सत्य और उत्तम मार्ग का चुनाव। सत्य और उत्तम मार्ग का चुनाव। जब बाइबल में हम देखते हैं तो बाइबल में हमें दो ही मार्ग के बारे में दिखाई देता है। नंबर एक चौड़ा मार्ग, नंबर दो सकरा मार्ग। चौड़ा मार्ग हमें कहां ले जाता है? विनाश की ओर लेकर जाता है। बाइबल में पढ़ेंगे यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका चौदह अध्याय और उसके छह वचन में तो इस प्रकार से लिखा हुआ है, और यहां लिखा है कि यीशु ने उससे कहा, मार्ग, सत्य और जीवन मैं ही हूं, और बिना मेरे द्वारा कोई पिता के पास नहीं पहुंच सकता। यहां पर यीशु अपने चेलों को एक बात बताना चाहता है, उससे यह बात कह रहा है। और यीशु मसीह परमेश्वर का दास लोगों से एक बात सिखाना चाह रहा, वहां के लोगों से एक बात कहना चाहता है। कह रहा है प्रभु यीशु सबसे महत्वपूर्ण बात ये कह रहा है, छोटी बात नहीं है, बहुत महत्वपूर्ण बात कह रहा है। सत्य, मार्ग और जीवन मैं ही हूं। दो ही मार्ग है। चौड़ा मार्ग आनंद मिलेगा, बहुत आनंद है चौड़े मार्ग में, बहुत खुशियां हैं। चौड़े मार्ग में आराम मिलेगा, चौड़े मार्ग में बहुत सारे ऐसे आराम की जिंदगी है आपके पास में।
चौड़ा मार्ग जब आप उससे थोड़ा दूर और जाते हैं, थोड़ा और उससे दूर आप चलते हैं, थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, आपको जीवन में समस्याएँ लेकर के आएगा। चौड़ा मार्ग में और आगे जाते हैं तो मृत्यु का सामना करना पड़ेगा। वो मृत्यु भयानक है, वो मृत्यु आपको दर्दनाक में लेकर जा सकती है। इस चौड़े मार्ग के विषय में जब यीशु मसीह बात करता है, यीशु मसीह कहता है, मैं सत्य का मार्ग हूँ, मैं अनंत का मार्ग हूँ, मैं जीवन का मार्ग हूँ, मैं रास्ता हूँ। चौड़ा मार्ग तो कोई और है। इस संसार में लोग उस चौड़े मार्ग में चल रहे हैं, मगर सत्य मार्ग में चलने के लिए यीशु मसीह कहता है, तुम्हें मुझ पर विश्वास करना पड़ेगा, मेरे वचनों को पढ़ना पड़ेगा, मेरी आज्ञाओं को मानना पड़ेगा, मेरे, मेरे उन, उन शर्तों को तुम्हें स्वीकार करना पड़ेगा, तब तुम सत्य मार्ग पर चल सकते हो। वचन बताता है, उसने कहा, यीशु ने उससे कहा, मार्ग और सत्य और जीवन मैं ही हूँ, कोई दूसरा नहीं है और दूसरा हो भी नहीं सकता। और परमेश्वर कह रहा है सिर्फ मैं ही हूँ, दूसरा है ही नहीं। उनके मार्गों में एक ऐसा, एक ऐसा किंतु और परंतु नहीं लगा है, वहाँ पे परंतु वाली कोई बात नहीं है, स्पष्ट बात कर रहा है परमेश्वर। हम कुछ चीजों को जब किसी को देते हैं तो वहाँ किंतु और परंतु लगाते हैं, मगर यीशु मसीह साफ साफ कह रहा है, स्पष्ट बात बताना चाह रहा है, यहाँ किंतु और परंतु की कोई बात नहीं। परमेश्वर कहता है यदि तुम परमेश्वर तक पहुँचना चाहते हो, सिर्फ एक मार्ग है। ये बात उसके शिष्यों ने नहीं की, परंतु वो जोर डाल करके यीशु मसीह शिष्यों से कह रहा है, जोर डाल करके, बहुत ही प्यार से नहीं समझा रहा है, जोर डाल के कह रहा है, कमांड के साथ बोल रहा है, हुकूमत के साथ बोल रहा है, बड़े ही जोरों के साथ कह रहा है, गंभीरता से बताना चाह रहा है, मैं ही हूँ, दूसरा कोई नहीं है। मेरे प्रियो, कह रहा है यदि तुम प-, तुमको परमेश्वर तक पहुँचना है, तुम जाना चाहते हो, तुम, तुम स्वर्ग जाना पहुँचना चाहते हो, कह रहा है तुम्हें मेरे मार्ग पर चलने के लिए मुझ पर विश्वास करना पड़ेगा, क्योंकि मार्ग और सत्य और जीवन मैं ही हूँ।
वो मृत्यु हमारी आत्मा का विनाश कर सकती है जब हम चौड़े मार्ग में चलते हैं, क्योंकि मृत्यु भयानक है। जब हम चौड़े मार्ग में चलते हैं तो मृत्यु हमारे जीवन में अक्सर आमने सामने घूमती रहती है। बाइबल बताती है उस अग्नि का सामना बहुत दर्दनाक होगा, बहुत ही बहुत ही दर्दनाक है। आसान मत है, आप उसे मत समझिए। मेरे प्रियो, परमेश्वर का वचन को सुनने वाले सारे परमेश्वर के लोगों, मैं आपसे एक बात बताना चाहता हूं, वो बहुत कठिन है। सकरा मार्ग आसान है, बहुत ही सुंदर लगता है, पर तो उसमें कठिनाइयां हैं। कहता है सकरा मार्ग के विषय में परमेश्वर बता रहा है, चौड़े मार्ग के विषय में हमने सीखा, सकरा मार्ग के विषय में परमेश्वर कह रहा है वो छोटा है और कठिन है और दुखदाई है, कष्ट देता है। सकरे मार्ग में चलते हैं तो उसे परेशानियाँ हैं और जगह जगह में कांटे हैं और दुख और दुखों का सामना करना पड़ेगा। क्या तुम उसको सहने के लिए तैयार हो? मुसीबतों को सहने के लिए तैयार हो? सकरे मार्ग में जब आगे जाते हैं, जब उससे आगे बढ़ते हैं, सकरे मार्ग में जब हम चलते हैं, आनंद और खुशी नहीं हो सकती है। लोग बार-बार आकर कोसेंगे आपको, बार-बार आकर टोकेंगे, समस्याएँ बहुत आएँगी, इन दोनों में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, समस्याएँ हैं, सब कुछ है, पर जो विश्वास करता है, जो उसके मार्ग पर चलता है, परमेश्वर के वचनों के अनुसार अपने जीवन को जीता है, परमेश्वर का वचन बताता है कि आनंद की भरपूरी का स्वाद चखने के लिए मैंने तुम्हें रखा है और तुम अनंत काल के लिए योग्य व्यक्ति हो। अनंत काल तुम्हारा है, जीवन तुम्हारा है, खुशी तुम्हारे लिए है, क्योंकि तुम विश्वास किया है, तुमने सकरे मार्ग को नहीं, सकरे मार्ग को ही चुना है, चौड़े मार्ग को नहीं। मेरे प्रियो, चौड़ा मार्ग आपको नरक की ओर लेकर जाएगा, परंतु सकरा मार्ग परमेश्वर की ओर लेकर जा रहा है। कहता है सत्य और आनंद जीवन को पाने के लिए यूहन्ना चौदह छह के अनुसार कहता है यीशु ने उससे कहा, मार्ग और सत्य और जीवन मैं ही हूँ, बिना मेरे द्वारा कोई पिता के पास नहीं पहुँच सकता है। पिता के पास पहुँचाने के लिए एक ही रास्ता है, एक ही सीढ़ी है, एक ही पुल है, दूसरा कोई पुल नहीं है। और यीशु मसीह परमेश्वर तक पहुँचाने के लिए मनुष्य और परमेश्वर के बीच का एक सीढ़ी है, एक रास्ता है जो परमेश्वर तक लेकर जाएगा। हमें उस पुल पर चढ़ना है और जितने लोग उस पुल पर चढ़ गए हैं, जितने लोग उस पुल पर से अपने आप को चढ़ करके वो दूसरे पार जाना चाहते हैं, परमेश्वर तक पहुँचना चाहते हैं, इस दुनिया में सभी लोग हैं जो परमेश्वर तक जाना चाहते हैं, परंतु उनके रास्ते अलग हैं। परमेश्वर कहता है तुम्हें परमेश्वर तक पहुँचना है। यदि तुम परमेश्वर तक जाना चाहते हो, तुम स्वर्ग जाना चाहते हो, परमेश्वर के साथ बैठना चाहते हो, उसके साथ संगति करना चाहते हो, उसके आनंद में शामिल होना चाहते हो, तो कह रहा है तुम्हें मुझ पर विश्वास करना पड़ेगा। दूसरा कोई चीज नहीं है। पैसा आपको स्वर्ग नहीं ले जा सकता। पैसा आपको कभी भी, अब कभी भी क्या कहते, दुनिया की चीजें तो दे सकता है, दुनिया का ऐशो आराम तो दे सकता है, दुनिया की खुश खुशनुमा चीजें दे सकता है, मगर स्वर्ग नहीं ले जा सकता है। बाइबल बताती है यदि तुम्हें स्वर्ग जाना है, यीशु मसीह कह रहा है चेलों से तुम्हें स्वर्ग जाना है, तुम्हें परमेश्वर से मिलना है, तुम्हें परमेश्वर के साथ संगति करनी है, उसके साथ में सहभागिता करनी है, तो कह रहा मुझ पर विश्वास करना पड़ेगा, मैं ही एक मार्ग हूँ, दूसरा कोई नहीं है। यदि आप ये विश्वास करते हैं कि यीशु मसीह ही मार्ग है, तो आपको उसके वचनों पर विश्वास करना पड़ेगा, उसके वचनों को पढ़ना पड़ेगा, उसके साथ संगति करनी पड़ेगी, तब आप उसके पास पहुँच सकते हैं। मेरे प्रियो, यीशु के साथ जब आप चलते हैं, हो सकता है दुख आएगा, कठिनाई आएंगी, समस्याएं आएंगी। सकरे मार्ग में हम आगे जब बढ़ते हैं बदनामियां मिल सकती हैं, मगर आप यदि विश्वास योग्य हैं, परमेश्वर कहता है तुम पिता से मैं तुम्हें मिलाऊंगा। यीशु मसीह कह रहा है तुम पिता से मिलने पाओगे, परंतु कब? जब उसके मार्ग में चलोगे। हम उसके मार्ग में चलें कैसे? कुछ लोग कहते हैं हो यदि मैं ये काम नहीं करता हूँ तो लोग कहेंगे ये क्यों नहीं करते हो, ये चीजों को अगर मैं नहीं करता हूँ तो कहते हैं कि लोग अरे ये तो जोगी है, इसको कुछ और नहीं आता है, ये सिर्फ परमेश्वर परमेश्वर करता है। वचन बताता है लोग धुतकारेंगे आपको, मगर आपका डिसीजन क्या है? क्या आप उस मार्ग में चलने के लिए तैयार हैं? यदि है तो परमेश्वर कहता है तुम सौभाग्यशाली हो, तुमने उस उत्तम मार्ग को चुन लिया है, तुमने उस उत्तम चीज को चुन लिया है। यीशु मसीह एक बार अपने चेलों के साथ में मार्था और मरियम के घर में गया। मार्था चीजों को बना रही थी, काम कर रही थी, कुछ काम कर रही थी, कुछ काम कर रही थी, कुछ चीजों को बना रही थी। और मरियम परमेश्वर के वचनों को सुनने के लिए उसके पास बैठी थी। उस, वो खाली परमेश्वर के वचन को सुन नहीं रही थी, क्योंकि वो जानती है कि ये ही मार्ग है, यही सत्य है, यही जीवन है। और ये मरियम ने इस बात को महसूस किया और वो उसके साथ में बैठ करके उसके वचनों को सुन रही है। वो सुन नहीं रही खाली, उसका ध्यान है उस पर। अपने ध्यान को उस पर केंद्रित किया उसने, अपने अटेंशन को उसको दे दिया है। और परमेश्वर कह रहा है, यीशु मसीह कह रहा है, ओ मरियम, म-, जब मार्था ने कहा तो मार्था से कह रहा है कि देखो उसके विषय में लिखा है, बाइबल बताती है कि उसने उत्तम मार्ग को, उत्तम चीजों को उसने चुन लिया। हम क्या चुनाव करते हैं? हमारा चुनाव क्या है? प्रियो, बहुत महत्वपूर्ण बात है। हम क्या उसके वचनों को पढ़ने का चुनाव करते हैं? क्या हम उसके वचनों पर चलने का चुनाव करते हैं? क्या हम उसके साथ में बैठने का चुनाव करते हैं? सुबह भोर को उठने का चुनाव करते हैं? या हम अपने बिस्तरों में बड़े लंबे समय तक सोते हैं? जो समय परमेश्वर को देना चाहिए वो समय हम अपनी नींद में बिता देते हैं। हम फिर चुनाव कैसा कर रहे हैं? ये बहुत महत्वपूर्ण बात है, ये बहुत ही सोचने की बात है। फिर हम कहते हैं परमेश्वर हमको ब्लेस नहीं करता है, परमेश्वर हमको आशीषित नहीं करता है, परमेश्वर हमारे जीवन में नहीं है, परमेश्वर हमारे कार्यों में नहीं है। इसका रीजन ये है क्योंकि तो आपने और हमने उसको समय नहीं दिया, हमने उसके कार्यों में अपने आप को नहीं इन्वॉल्व किया है। हम दूसरे सारे कार्यों में इन्वॉल्व हैं, परंतु परमेश्वर के कार्यों में हम कहीं भी इन्वॉल्व नहीं हैं।
मेरे प्रियो, आज हम चुनाव करें किस मार्ग को चुनेंगे, चौड़ा या सकरा मार्ग। चौड़ा मार्ग के विषय में हमने सीखा है आपको कहाँ लेकर जाएगा, मगर सकरा मार्ग आपको उस स्थान में लेकर जाएगा जो परमेश्वर तक पहुंचाता है। सकरा मार्ग आपको जीवन देगा। परमेश्वर के निकट आनंद की भरपूरी है। जब आप परमेश्वर के पास पहुंचेंगे, यीशु मसीह कहता है उसके पास में आनंद की भरपूरी है। वो जीवन जो संसार नहीं दे सकता, वो सिर्फ परमेश्वर के पास में है, वो सब परमेश्वर के वचन में है। जब आप प्रार्थना करेंगे, कह रहा है तुम ब्लेस्ड हो जाओगे। जब आप प्रार्थना करेंगे, परमेश्वर आपको रोकेगा, शैतान आपको रोकेगा और आपसे कहेगा इसमें क्या मिलेगा, इससे क्या हो सकता है, ये, ये आपको क्या दे सकता है। मगर परमेश्वर कहता है तुमने चुनाव किया है, मैं परमेश्वर से तुमको मिलाऊंगा। इस परमेश्वर से मिलाने का मतलब है तुमको स्वर्ग लेकर जाऊंगा। हम सब स्वर्ग जाना चाहते हैं, पर तो हमारे काम गलत हैं, हमारी चीजें गलत हैं, इसलिए हम स्टॉप हैं। परमेश्वर काम नहीं कर रहा है। हम संसार के लिए काम कर रहे हैं, हम परमेश्वर के लिए काम करें, हम परमेश्वर के साथ दौड़ें। कहता है पर हम चौड़े मार्ग में जाते हैं, पहले तो आनंद मिलता है, खुशियां मिलती हैं, पर हम आगे को जाते हैं तो कई मुसीबतों का सामना करना पड़ता है। उसका, उसका जीवन जो है अंधकार में हो जाता है। अंधी शक्ति का सामना करना पड़ेगा। हमारे जीवन में बेचैनी, तकलीफें, चिंताएं और बहुत सारी चीजें हमारे जीवन में आ जाएंगी। मगर उत्तम और सत्य मार्ग जब हम चुनाव करते हैं, कहता है अगर हम उत्तम और सत्य मार्ग का चुनाव करते हैं तो अनंत जीवन के हकदार होंगे। चौड़े मार्ग में जाकर के उसके हकदार नहीं हो सकते हैं। हम चर्च भी जाते हैं, हम, हम चर्च में जाकर के दसवांश भी देते हैं, हम चर्च में जाकर के परमेश्वर की आराधना भी करते हैं, मगर जैसे ही चर्च छूटता है हम उसी मार्ग में फिर चले जाते हैं। परमेश्वर कहता है मैं तुमसे खुश नहीं हूं, मैं ऐसा जीवन नहीं चाहता हूं।
तुम इससे ब्लेसड नहीं हो सकते हो, तुम आशीषित नहीं हो सकते हो। यदि आशीषित होना चाहते हो तो तुम्हें मेरे मार्ग पर चलना पड़ेगा। कहता है अगर हम उस उत्तम मार्ग को चुनाव करते हैं अनंत जीवन के हकदार होंगे। सकरा मार्ग जीवन की ओर लेकर जाता है, उस रास्ते की ओर लेकर जाता है जो आपको परमेश्वर तक पहुंचाएगा। प्रियो, हम उस चौड़े मार्ग में तो हैं तो नहीं। आज विचार करें प्रियो, हम विचार करके देखें, हम सोच करके तो देखें, तो नहीं जा रहे हैं। यदि हम उस चौड़े मार्ग में जा रहे हैं तो हमारी आत्मा का विनाश हो जाएगा। सोचकर देखें, बहुत गंभीर बात है। यदि हम चौड़े मार्ग में जा रहे हैं तो हमारी आत्मा का विनाश हो जाएगा। कोई भी चीज, कोई भी वस्तु आपको इससे छुड़ा नहीं सकती है। यदि हम जा रहे हैं तो अपने पैरों को रोकें, हम अपने पैरों को स्टॉप करें, अपने, अपने पैरों को वहीं पे थाम लें। परमेश्वर आपको हिदायत दे रहा है, परमेश्वर का वचन आपसे कह रहा है, अपने पैरों को हम रोकें। प्रियो, सत्य और उत्तम मार्ग का चुनाव कीजिए। सत्य और उत्तम मार्ग का आप चुनाव करें, चुनाव करें। आज जितने भी लोग परमेश्वर के वचन को सुन रहे हैं, इस बात को ध्यान दें, हम चुनाव करें और नहीं चुनते हैं। यदि आप इस सत्य और उत्तम मार्ग को चुनते हैं तो आपको दुनिया की सारी आशीषें जो है मिलेंगी। जब हम उत्तम मार्ग का चुनाव करते हैं, परमेश्वर कहता है पहले मेरे राज और धर्म की खोज करो। बाइबल बताती है पहले मेरे राज और धर्म की खोज करो, ये दुनिया की सारी वस्तुएँ तुम्हें मिल जाएँगी। जब हम इस मार्ग को चुनेंगे, परमेश्वर कहता है कि मैं वो सब वस्तुएँ मैं तुम्हें दे दूँगा, वो सारी चीजें मैं तुम्हें दे दूँगा, वो सारी सारी चीजों के तुमको मैं हकदार बना दूँगा। परंतु जब तुम इस पे चलोगे, क्योंकि प्रभु ही आशीष का स्रोत है, प्रभु ही आशीष का स्रोत है, दूसरा कोई नहीं है। कहता है अनंत जीवन मसीह का उस मार्ग को ले जाएगा जो पिता के पास ले जाता है।
अनंत जीवन आपको उस मार्ग की ओर लेकर जाएगा जो पिता के पास लेकर जाता है, पिता के साथ मिलाता है, पिता के साथ बैठाता है। यदि आप उसके साथ बैठना चाहते हैं तो बाइबल बताती है कि हम उस मार्ग की ओर दौड़ें, उस पर विश्वास करें, उस पर बिलीव करें, उसके वचन को पढ़ें, उसके साथ संगति करें। प्रियो, परमेश्वर आपको आशीष देगा। परमेश्वर की बात जानना चाहता है हम किस मार्ग पे खड़े हैं। विचार करें, यीशु से प्रार्थना करें। आइए हम अपनी आंखों को बंद करें, परमेश्वर से प्रार्थना करें, प्रभु से कहें, प्रभु मैंने आज तक जो भी किया है, मैंने चौड़े मार्ग में चलकर गलत काम किया है, परंतु आज प्रभु मैं आपके साथ चलना चाहता हूँ, आपके वचनों के अनुसार जीना चाहता हूँ। प्रार्थना करें। सर्वशक्तिमान परमेश्वर, हम धन्यवाद करते हैं प्रभु जी। हाँ प्रभु, आज हमने सीखा चौड़े और सकरे मार्ग के विषय में प्रभु जी। हाँ, चौड़ा मार्ग हमें गलत रास्ते की ओर लेकर जाता है, परंतु सकरा मार्ग हमें तेरी ओर लेकर जाता है। हम उसके अनुसार चलने पाए प्रभु, हमारी मदद करे प्रभु, सुनने वालों की मदद करे परमेश्वर, इनके जीवन में आपका काम होने पाए। हम धन्यवाद करते हैं परमेश्वर, तू ही है जो परमेश्वर इनको आशीषित कर सकता है। इस वचन के अनुसार आशीष किया, इसके लिए धन्यवाद। प्रार्थना सुनने के लिए धन्यवाद। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन।